मद्यप्रदेश में बढ़ रहे क्राइम को लेकर कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पट्वारी ने एक समीथी गठित की है जहां प्राध हो रहे हैं कॉंग्रेस वहां बीजेपी के खिलाफ प्रदर्शन करेगी जीतु पटवारी ने कहा कि बढ़ते क्राइम को लेकर हमने समीती गठित की है सरकार S.C.S.T. से अपरात के मामले में हमेशा गुनागारों के साथ खड़ी रहती है जीतु पटवारी ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि हमने समीती का गठन इसलिए किया है क्योंकि मद्यप्रदेश के सागर में जो घटना हुई है उसमें प्रशासन गुनागारों के साथ दिखाई दे रहा है बोकि मंत्री स्वयम सागर गए थे और सागर की घटना पर संग्यान लेने की बात कही थी लेकिन अभी तक पीडित परिवार के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ है जिससे यह माना जाए कि पीडित परिवार को दिया हुआ आश्वासन पूरा हो रहा है जीतु पटवारी ने कहा कि मद्यप्रदेश में स्टी और स्सी के साथ अत्यदिक क्राइम हो रहे हैं जिसको लेकर कॉंग्रेस ने एक समीती गठित की है जिसमें पूरू मंत्री बाला बच्चन, कई विधायक गण और स्टी एस्टी के कई नेता भी समीती में सम्मिलित हैं गणना है वो दिन पे दिन अत्यदिक बढ़ रही है एसी परिस्तिती में कांग्रेस पार्टी ने जो एक कमिटी गठित की है जिसमें आधरनिपूरू ग्रह मंत्री बाला बच्चन सम्मिलित के विधायक और स्टी परिवार के हमारे नेतागण है उन्होंने इस पर एक विस्तित रिपोर्ट बना कर चूकि अलग-अलग घटनाओं का अलग-अलग ब्योरा है तो जो सागर में एक ही परिवार के लोगों की हत्या दमंगों ने की और उसको लेकर प्रिशासन की जवाब देही या प्रिशासन का कार वेवार हत्यारों के लेके गए तो यह एहसास कराता इस बात का कि सरकार स्टी एससी पर अत्याचार और अत्याचार और जो क्राइम होता है उसको सरक्षन देती है तो हम मानते हैं इस बात को कि विदान सभा में हमारे विदायक तो उठाएंगे ही पर सागर में भी इस पूरी घटना को लेकर एक बहुत ही गंबिर विशय है और बहुत ही चिंता का विशय है तो ऐसे में आज हमारी कमिटी जाएगी उन्हें अपना पूरा प्रोग्राम बनाया है आने वाले समय में वहां प्रदेशन होगा और जहां जहां ऐसी घटना होगी वहां कांग्रेस पार्टी एस्टी के हमा हमारे विधायक पूरे एस्टे एस्टी पर जो अत्याचार अनाचार हो रहे हैं इसके खिलाप मुखर रहेगा आप देख रहे हैं डखल न्यूर्ट